हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 1 जुलाई और आज हम लोग बात करेंगे 1 जुलाई 2023 से बनने वाले सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। लेकिन आगे बढ़ने से पहले जुलाई को 1 जुलाई को दोस्तों मनाया जाता है जीएसटी दिवस। आज ही के दिन 2017 में जीएसटी लागू हुआ था। आगे बढ़ते हैं हम लोग कल का क्विकली रिवीजन करेंगे। पीसी महालनोबिस जी की जयंती के अवसर पर 29 जून को राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस मनाया जाता है। और अभी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जारी हुआ है, यानी एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स जारी हुआ है, जिसमें भारत सड़सठवें स्थान पर है। और अभी नई दिल्ली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन ने औरंगजेब लेन का नाम बदल करके अब्दुल कलाम लेन कर दिया है। सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप तमिलनाडु ने जीत लिया है। हेमिस फेस्टिवल लद्दाख में मनाया गया और उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने वन टैप वन ट्री अभियान शुरू किया है। वहीं अभी गेल कंपनी, जो gas authority of India limited है, महारत्न कंपनी है, इसको प्राधिकृत आर्थिक संचालक टी थ्री का दर्जा मिल गया है। और केंद्रीय मंत्री पुरुषोत्तम रूपाला ने report fish disease app launch किया है। अभी हाल ही में कनाडा ने विदेशी श्रमिकों के लिए डिजिटल खानाबदोश रणनीति पेश की है और बिजली आपूर्ति के मामले में भारत में गुजरात जो है ये टॉप पर है। ये टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चन थे कल की वीडियो से, जिनका आपने किया रिवीजन। अब बात करेंगे आज की Current Affairs. तो पहला क्वेश्चन, प्रत्येक वर्ष 30 जून को निम्न में से कौन सा दिवस मनाया जाता है? जून महीने का अंतिम दो दिवस है, इसको भी हम लोग ले लेते हैं और जून मंथ को खत्म करते हैं आज पूरा। तो अंतर्राष्ट्रीय क्षुद्र ग्रह दिवस और अंतर्राष्ट्रीय संसदीय दिवस, ये दोनों ही दिवस मनाए जाते हैं 30 जून को, ठीक है। तो यहाँ पर एक एक करके दोनों के बारे में जानेंगे। इंटरनेशनल डे ऑफ पार्लियामेंट्रिज्म जो है ये मनाया जाता है 30 जून को। क्यों? क्योंकि इसी दिन आईपीयू की स्थापना हुई थी, अंतर संसदीय संघ की स्थापना हुई थी 30 जून को ही। 1889 में पेरिस में इसकी स्थापना की गई थी। आपसे पूछा जाएगा कि इसकी स्थापना कहां पर की गई थी, तो अठारह सौ नवासी में पेरिस में इसकी स्थापना की गई थी और इसीलिए हम लोग 30 जून का दिन चुने हैं, ठीक है। अब अगला जो है एस्ट्रॉइड डे। एस्ट्रॉइड जैसे कि मैं आपको कई बार बता भी चुका हूं, बृहस्पति ग्रह है एक, बृहस्पति ग्रह और मंगल ग्रह, ठीक है ना, इन दोनों के बीच में ना एस्टेरॉइड्स पाए जाते हैं। एस्टेरॉइड क्या है बेसिकली, ये भी एक प्रकार के एक टुकड़े ही हैं, लेकिन बहुत छोटी मात्रा में होते हैं और इनका कोई फिक्स साइज नहीं होता है, लेकिन ये भी चक्कर लगाते हैं। किसका चक्कर लगाते हैं? सूर्य का चक्कर लगाते हैं। तो ग्रह की तरह ये भी सूर्य का चक्कर लगाते हैं, लेकिन क्षुद्र ग्रह इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक तो इनकी साइज बहुत कम होती है, क्षुद्र ग्रह इसलिए कहते हैं क्योंकि एक तो इनकी साइज कम होती है, दूसरा कोई शेप नहीं होता है, कोई एक आइडेंटिकल वो नहीं होता है कि परिक्रमण काल वगैरह करके, ठीक है। ये बहुत ज्यादा मात्रा में छोटे-छोटे टुकड़े हैं जो पाए जाते हैं बृहस्पति और मंगल ग्रह के बीच में। तो अब इन्हीं के बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए दिवस मनाया जाता है।
तो बात आती है कि 30 जून को ही क्यों मनाया जाता है। तो एक्चुअली में 30 जून को क्या हुआ था दोस्तों, 1908 में ना साइबेरिया में एक तुंगुस्का नदी के पास एक, एक एस्टेरॉयड गिरा था। एक बहुत बड़ा विस्फोट हुआ, बाद में पता चला कि वहां पर एक एस्टेरॉयड गिरा था और उसके बाद धरती में बहुत बड़ा एक छेद हो गया था। ठीक है, तो इसे तुंगस्का प्रभाव भी कहा जाता है, तुंगस्का इफेक्ट भी कहा जाता है। साइबेरिया में ये हुआ था घटना 1908 में। तो इसी वजह से 30 जून का दिन जो है हम लोग एस्टेरॉयड दिवस के रूप में मनाते हैं। ये दिवस मनाया जाना कब से शुरू हुआ है? 2017 से। क्लियर, आगे बढ़ते हैं। अब ये जून महीने का सभी महत्वपूर्ण दिवस है। कल हम लोगों ने रिवीजन किया था, तो आपको मैं पीडीएफ दूंगा mjt ऐप पर, आप वहां से इसको वहां से इसको डाउनलोड कर लेना। अगला, जून 2023 में उत्तर प्रदेश के कितने हस्तशिल्प उत्पादों को जीआई टैग दिया गया? तो देखो एक बार फिर से यूपी के सात प्रोडक्ट को जीआई टैग दिया गया है। अभी रिसेंटली, अभी कल की न्यूज है, सात और प्रोडक्ट हैं यूपी के जिसको जीआई टैग मिल चुका है। अभी कुछ दिन पहले मिला था पांच प्रोडक्ट को, उससे भी पहले अगर अप्रैल में बात करें तो चार प्रोडक्ट को मिला था जीआई टैग। ठीक है, इस बार केवल अभी भी मतलब 2023 में अगर बात करें तो यूपी के 18 प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है। 18 प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल चुका है, ठीक है, यूपी के ही केवल। और अब यूपी जो है मोस्ट प्रोबेबली ये भारत में सबसे ज़्यादा टॉप पर आ गया है, सबसे ज़्यादा जीआई टैग के मामले में नंबर वन पर आ गया है आज के टाइम पर। ठीक है, इसका मैंने बहुत मतलब अब मैं आपको क्या बताऊं, इसके लिए 45 मिनट मैंने आज गंवा दिए, 45 मिनट इस इसका आंसर एग्जैक्टली खोजने में कि कितने प्रोडक्ट हैं टोटल जिनको जीआई टैग मिल गया है। इवन अभी ये सात प्रोडक्ट जो मिले हैं ना, इनकी भी लिस्ट जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहां पर अपडेट नहीं हुई है अभी। अभी केवल न्यूज़ में आया है, द हिंदू के आर्टिकल में आया हुआ है। यहाँ पर आर्टिकल देख लीजिए, seven product from GI tag UP से है। ठीक है, ये आज 28 जून का ये आर्टिकल है। तो ये प्रोडक्ट है फिलहाल, अभी लिस्ट में अपडेट भी नहीं हुआ है, इसी वजह से एग्जैक्टली कितने प्रोडक्ट हैं ये भी नहीं पता लग पाया है, और उन्होंने कोई लिस्ट भी नहीं जारी की है, नंबर वगैरह उसमें मतलब गिनना पड़ेगा, काउंट करना पड़ेगा। तो वो मैं आपको लिस्ट दे दूंगा, पीडीएफ जो है, अगर आप चाहते हो तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, आप उसको देख सकते हो, रीड कर सकते हो, खुद से काउंट कर सकते हो। एक्चुअली में उसमें पहले यूपी का गिनना पड़ता, फिर तमिलनाडु का गिनना पड़ता, फिर उसके बाद कर्नाटक का गिनना पड़ता और केरल का गिनना पड़ता। यही चार राज्य हैं जो सबसे ज़्यादा जीआई टैग पाए हुए हैं। तो अब चारों का काउंट करके मुझे तब पता लगाना पड़ता कि कौन सा सबसे ज़्यादा जीआई टैग वाला राज्य है। ठीक है, तो ये जो है पीडीएफ ही मैं आपको दे दूंगा टेलीग्राम पर, तो आप लोग काउंट कर लेना। ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड किया गया है, उसमें बस यही सात प्रोडक्ट जो है वो नहीं अपडेट है, बाकी सब अपडेटेड है फिलहाल। तो यहाँ पर सात प्रोडक्ट हैं जिनको जीआई टैग मिल चुका है, यूपी के हैं, जो अभी रिसेंटली मिला हुआ है। ओके, सबके अपने अपने काम हैं, सबके अपने अपने उपयोग हैं। देखो अमरोहा ढोलक जो है ये भी काफी ज्यादा फेमस है, कालपी हस्त निर्मित निर्मित कागज है, बागपत का होम फर्निशिंग है, बाराबंकी का हथकरघा उत्पाद है, महोबा का गौरा पत्थर हस्तशिल्प है, मैनपुरी का ताराकाशी है, संभल का हार्नक्राफ्ट है। अगर आप यहाँ पर नजर डालो, ये सब यूपी के जिले हैं और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ जी जो हैं ये अनाउंस करने वाले हैं बहुत ही जल्द एक जिला एक, एक जिला एक जीआई टैग वाला योजना टाइप का, ठीक है ना। मतलब कि उसी, उसी के तर्ज पर चल ही रहे हैं, समझ लो लॉन्च ही कर दिए हैं। इनका मेन मकसद है कि 75 जिले हैं तो कम से कम यूपी के 75 प्रोडक्ट को जीआई टैग मिले। अभी ये चौवन पचपन के आसपास चल रहा है। अभी मैं अगर आपको बताऊं एबीपी का news तो वहां पर तो बता रहा है कि बावन उत्पाद अभी तक यूपी के हैं जिनको जीआई टैग मिल चुका है, अठारह इसी साल से हैं। लेकिन जैसा कि मैंने आपको बताया कि 45 मिनट गंवाने के बाद भी कहीं पर भी एग्जैक्टली डाटा नहीं मिल पाया है। और चूंकि पिछले बार जो डा-, डाटा मिला था उसमें भी मैंने आपको बताया था कि यूपी के छियालीस सैंतालीस प्रोडक्ट को मिला हुआ है। अगर उसमें आप साथ जोड़ोगे तो ये चौवन पचपन के आसपास में जाता है और वहीं पचपन प्रोडक्ट के साथ तमिलनाडु पहले से भी है, ठीक है। तो इसीलिए इसमें डाउट है, इसीलिए मैं आपको एग्जैक्टली नहीं बता पा रहा हूं कि कितने टोटल प्रोडक्ट हैं जिनको यूपी में मिला हुआ है, ठीक है। ये डाटा जो है वो चेंज हो रहा है क्योंकि लगातार यूपी के प्रोडक्ट को जीआई टैग मिल रहे हैं। तो जब भी कुछ क्लियर होता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। बस अभी के लिए आप इतना जानो कि इस साल अभी तक अठारह उत्पाद को और अभी ये रिसेंटली सात उत्पाद को मिला है जीआई टैग। इससे पहले जब चार उत्पाद को मिला था जीआई टैग तो उसमें मैंने आपको बताया था बनारसी लंगड़ा आम, बनारसी पान, इसके अलावा रामनगर भंटा और आदम, आदम चीनी चावल जो कि, अ, चंदौली का है उसको मिला था जीआई टैग। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। यूपी देख लो, यहाँ पर है। यूपी के बारे में तो मैं आपको दो तीन दिनों से लगभग, अ, लगातार सारी चीजें बता ही रहा हूँ, तो आगे बढ़ते हैं। आज सीबीआई का विशेष निदेशक किसे नियुक्त किया गया? तो अभी हाल ही में सीबीआई यानी सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो है उसका एक स्पेशल डायरेक्टर नियुक्त किया गया है दोस्तों अजय भटनागर जी को। अजय भटनागर एक आईपीएस ऑफिसर हैं और अभी हाल ही में सीबीआई में कई और नियुक्तियां हुई हैं बड़े-बड़े पदों पर, जैसे इनको नियुक्त किया गया है, अनुराग को नियुक्त किया गया है, ठीक है। ये शरद अग्रवाल की जगह पर आएंगे क्योंकि उनका टर्म जो है वो समाप्त हो रहा है। तो सीबीआई का लोगो आप देख लीजिए राइट साइड में, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन जो है, इसके अब अजय भटनागर जो होंगे वो स्पेशल डायरेक्टर होंगे, उन्नीस सौ नवासी बैच के आईपीएस हैं। और वहीं आई अनुराग जो कि आईपीएस ऑफिसर हैं, इनको अतिरिक्त निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है। ये त्रिपुरा कैडर से हैं। सीबीआई की बात करें तो उन्नीस सौ तिरसठ में इसकी स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है और प्रवीण सूद जी इसके महानिदेशक हैं। इनका नाम आपको याद रखना है, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है। अगला, न्यूयॉर्क के कार्नेगी कॉर्पोरेशन द्वारा इस वर्ष की ग्रेट एमिग्रेंट्स की सूची में लिस्ट में जगह पाने वाले एकमात्र भारतीय कौन बने?
तो देखो, न्यूयॉर्क के कार्नेगी कॉरपोरेशन के द्वारा ना अमेरिका के स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर, अमेरिका का स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है? 4 जुलाई को। तो 4 जुलाई को प्रत्येक वर्ष ग्रेट एमिग्रेंट्स की लिस्ट जारी की जाती है और इस लिस्ट में इकलौते भारतीय हैं अजय बंगा। और अजय बंगा अभी वर्तमान में क्या हैं? वर्ल्ड बैंक के, वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष हैं। वर्ल्ड बैंक के ये अध्यक्ष हैं और यही क्वेश्चन एग्जैक्टली पूछा गया था अभी यूपी बीडीओ के एग्जाम में, यूपी ट्रिपल एस सी बीडीओ के एग्जाम में अभी पूछा गया था वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष कौन है, तो अजय बंगा हैं। ठीक है, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन है, आपको बताया गया है कई बार। फिलहाल ये अभी जो कार्नेगी कॉरपोरेशन के द्वारा ग्रेट इमिग्रेंट की लिस्ट जारी की गई उसमें शामिल हैं और उसमें शामिल ये इकलौते भारतीय हैं। अगला देखते हैं, वर्ल्ड बैंक के बारे में अगर बात करें तो फिर 1944-45 में स्थापना हुई थी और वाशिंगटन डीसी में इसका हेडक्वार्टर है। अगला, संयुक्त राष्ट्र ने बच्चों पर सशस्त्र संघर्ष के प्रभाव पर अपनी वार्षिक रिपोर्ट में किस देश का नाम हटाया? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो, अभी यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट से बच्चों पर सशस्त्र संघर्ष के प्रभाव पर जो लिस्ट थी उसमें भारत का नाम अब हटा दिया गया है। ये भारत के लिए अच्छी बात हुई है, मतलब भारत के लिए अच्छी चीज है, अच्छी न्यूज है, गुड न्यूज है। ठीक है, ऐसा मत सोचिएगा कि इस लिस्ट से भारत का नाम हटाया गया तो भारत के लिए दुख की बात है, नहीं। एक्चुअली में इसमें उन देशों को शामिल किया गया था जहां पर बच्चों पर अत्याचार हो रहे हैं, बच्चों पर संघर्ष को लेकर के या फिर उन पर उनसे जबरदस्ती बाल मजदूरी वगैरह कराने को लेकर के जो केसेस आ रहे थे, मामले आ रहे थे, या उनके एक्सीडेंटल केसेस आ रहे थे, हाथ पांव टूट जा रहे थे, उन पर अत्याचार हो रहे थे, इन सब की एक लिस्ट आई थी। तो उसमें 2010 में ही भारत को शामिल किया गया था और तब से भारत को लगातार शामिल किया जा रहा था, लेकिन इस बार भारत को निकाल दिया गया है। और ये घोषणा की है किसने? पुर्तगाल के एंटोनियो गुटरेस ने, जो कि वर्तमान में यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के चीफ हैं। ठीक है, ये चीफ सेक्रेटरी हैं। तो 2010 से बच्चों के सशस्त्र संघर्ष के प्रभाव पर ये रिपोर्ट थी, भारत को अब निकाल दिया गया। भारत को 2010 में Burkina Faso, Cameroon, Lake Chad Basin, Nigeria, Pakistan और फिलीपींस जैसे देशों के साथ शामिल किया गया था। क्लियर। यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो 24 अक्टूबर 1945 को स्थापना हुई थी, इसीलिए 24 अक्टूबर को मनाते हैं यूएनओ डे। और न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है, महासचिव हैं एंटोनियो गुटरेस, जो कि कहाँ के हैं? पुर्तगाल के हैं। आपसे ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो चीफ हैं ये किस देश से हैं। क्लियर। आगे, हाल ही में किस राज्य के सीएम ने जगन्ना अम्मा वोडी योजना शुरू की? तो दोस्तों नाम से ही स्पष्ट है, आंध्र प्रदेश ने इसे शुरू किया है। देखो, अगर जगन्ना के नाम से कोई योजना आए या वाईएसआर के नाम से कोई योजना आए तो आप समझिएगा कि बात हो रही है आंध्र प्रदेश से। ठीक है, अगर किसी योजना में मो दिखता है तो आप समझिएगा बात हो रही है ओडिशा की, ओडिशा की बात हो रही है। ठीक है, और कहीं पर अगर लाडली वगैरह दिखे, लाडली बहना, लाडली माँ योजना वगैरह, लाडली कन्या वगैरह, तो आप समझिएगा वो बात हो रही है मध्य प्रदेश की। ठीक है ना, थोड़ा सा नाम से ही स्पष्ट हो जाता है वहाँ के कल्चर वगैरह से कि कौन सा स्टेट, आप थोड़ा बहुत गेस कर ही सकते हो।
फिलहाल जगन मोहन रेड्डी जो हैं ये डिपॉजिट करेंगे फाइनेंशियल असिस्टेंस, ठीक है, अंडर जगन्ना अम्मा वोडी योजना। अब इसके तहत ये कितना रुपए देने वाले हैं? ये छह हजार तीन सौ तिरानवे करोड़ रुपए की वित्तीय सहायता करेंगे। इससे तिरालीस लाख अभ्यर्थी जो हैं इनके बैंक खातों में जाएगा। और टोटल छात्र कितने लाभान्वित होने वाले हैं? तिरासी लाख। एक्चुअली में ये छात्रों में, छात्रों को ही दिया जाएगा। कक्षा एक से लेकर कक्षा बारह तक पढ़ने वाले जो छात्र हैं वो इसके तहत लाभान्वित होंगे। तो आंध्र प्रदेश की योजना है जगन्ना अम्मा वोडी योजना। क्लियर? एक फाइनेंशियल हेल्प करने के लिए छात्रों की ये योजना है। अब बात करते हैं हम लोग आंध्र प्रदेश की। आंध्र प्रदेश आप देखोगे यहाँ पर है मैप में भारत के। जगन मोहन रेड्डी जी वाईएसआर कांग्रेस पार्टी से, वाईएसआर कांग्रेस पार्टी से सीएम है। अमरावती इसकी कैपिटल है। देखो अब कैपिटल को लेकर के बहुत विवाद है। एक बार तो इन्होंने अमरावती बनाया था, ठीक है। इसके बाद इन्होंने अनाउंस किया कि हम तीन राजधानी बनाएंगे, विशाखापत्तनम, अमरावती और कुरनूल। लेकिन फिर कुछ दिन बाद, कुछ दिन बाद क्या एक दो साल बाद इन्होंने अनाउंस किया नहीं नहीं हम विशाखापत्तनम को अपनी राजधानी बनाएंगे। तो फिलहाल अभी अनाउंसमेंट में ही चल रहा है, विशाखापत्तनम आगे हो सकता है राजधानी बन जाए, लेकिन फिलहाल अभी जो स्टेबल है हम लोग उसी की बात करेंगे, ठीक है। अमरावती है अभी के टाइम पर, और अमरावती में ही पच्चीसवां हाईकोर्ट है। इंडिया का पच्चीसवां हाईकोर्ट अमरावती हाईकोर्ट ही है, यानी टोटल हाईकोर्ट की संख्या पच्चीस है और अंतिम वाला हाईकोर्ट अमरावती हाईकोर्ट ही है। कोलेरू झील है, पुलकट झील भी पड़ता है यहाँ पर। नेशनल पार्क में अगर बात करें तो श्री वेंकटेश्वर नेशनल पार्क है, राजीव गांधी नेशनल पार्क है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य है, ये बहुत पूछा जाता है कुचिपुड़ी, ठीक है। अच्छा, धमाल यहाँ नहीं रहेगा, धमाल हिमाचल प्रदेश का है। और बाकी जिलों की अगर बात करें तो जिले भी देखो तेरह जिले पहले थे, फिर तेरह जिले और टूट गए, टोटल छब्बीस जिले यहाँ पर है। एक सौ पचहत्तर विधानसभा में सीटें हैं, लोकसभा में पच्चीस और राज्यसभा में ग्यारह सीटें हैं। मैंने उस दिन आपको बताया था कि यहाँ पर विधान परिषद भी है, विधान परिषद भी है, और विधान परिषद में कितनी सीटें हैं? तिरेपन सीटें हैं यहाँ पर, ठीक है। जस्टिस एस अब्दुल नजीर जो है ये यहाँ के नए गवर्नर बनाए गए हैं, इनका भी नाम आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, एक और जरूरी बात, कल देखो बायोलॉजी की क्लास हुई, चार क्लास में से पहली क्लास हुई और जबरदस्त रही, आप लोग को बहुत पसंद आई, मुझे बहुत अच्छा लगा और ये क्लासेस चलती रहेंगी। देखो चार क्लास में मैं बायोलॉजी खत्म करने वाला हूँ। कल की ये क्लास देखोगे आप तो पूरा प्लान उसमें बताया गया है कि कैसे आपका ये चौदह दिनों में ssc में सीजीएल की तैयारी जबरदस्त तरीके से कराई जाने वाली है, कि कैसे gs आप बिल्कुल फ्री में तैयार कर सकते हो और अपना स्कोर डबल कर सकते हो। कल शाम को कंप्यूटर की भी क्लास चली और कंप्यूटर का दो क्लास लिया जाएगा, ठीक है। पहली क्लास हो चुकी है, दूसरी क्लास में ही मैं आपको इसको समअप करके दिखा दूंगा, ठीक है। पहली क्लास अगर आपने नहीं लिया जाकर देख लो। एक प्लेलिस्ट बना दी गई है, उसी प्लेलिस्ट में आपको हर प्रकार की वीडियो जो हैं जो आपके लिए जरूरी हैं लास्ट टाइम पर देखने की, वो उसमें डाली जाएगी।
और ये चौदह दिन में आप ये प्लेलिस्ट केवल फॉलो करोगे ना तो आप देखना आपका बहुत ज़्यादा स्कोर इंप्रूव होने वाला है। तो आपको डेली जुड़ना है मेरे साथ। आज पॉलिटी की क्लास होगी बारह बजे, आज पॉलिटी की क्लास होगी ट्वेल्व पी एम पर, ठीक है ना, ट्वेल्व पी एम पर बारह बजे पॉलिटी की क्लास होगी और रात में कंप्यूटर का पार्ट टू होगा रात में आठ बजे। तो दिन में दो बार, दोपहर में बारह बजे जुड़ो हमसे और रात में आठ बजे जुड़िए हमसे। पर डे दो क्लासेज होंगी और ज़बरदस्त तरीके से होंगी, समझो आप हर एक सब्जेक्ट को तैयार करोगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस भारतीय एथलीट को global Indian icon of the year के पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो दोस्तों मैरी कॉम को global Indian icon of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। मैरी कॉम ये किसी पहचान की मोहताज है नहीं, मणिपुर की रहने वाली हैं। छह बार की ये विश्व चैंपियन है, छह बार की वर्ल्ड ये बॉक्सिंग चैंपियन है, ये बात आप याद रखिएगा। और सबसे पहले बॉक्सिंग में भारत के लिए मेडल इन्होंने जीता था, 2012 में ही इन्होंने मेडल जीता था, हालांकि वो ब्रॉन्ज मेडल था। फिलहाल अभी इनको यूके इंडिया अवार्ड्स में सम्मानित किया गया है ग्लोबल इंडियन आइकॉन के अवार्ड से। क्लियर, यहाँ पर भी सेम चीजें हैं। दक्षिण पूर्वी इंग्लैंड के विंडसर में इनको सम्मानित किया गया है। साथ ही साथ एक और व्यक्ति हैं शेखर कपूर, इनको भी सम्मानित किया गया है। इनको सिनेमा के क्षेत्र में इनके योगदान के लिए लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिया गया है। इन्होंने एक मूवी डायरेक्ट की थी एलिजाबेथ द गोल्डन एज, तो उसके डायरेक्टर रहे हैं और ये फिल्म जो है ये ऑस्कर के लिए नॉमिनेट भी की गई थी, तो इनको भी सम्मानित किया गया है शेखर कपूर, इनका भी नाम आप याद रखेंगे। मैरी कॉम के बारे में यहाँ पर सारी चीजें लिखी ही गई हैं, मणिपुर की रहने वाली हैं। आगे बढ़ते हैं। वैज्ञानिकों ने पूरे ब्रह्मांड में गुरुत्वाकर्षण तरंगों के रिपल इफेक्ट की खोज की है। इसमें भारतीय संस्थानों के कितने वैज्ञानिक शामिल हैं? भारत का एक दूरबीन भी इसमें कह सकते हैं, टेलीस्कोप भी इसमें शामिल था। एक्चुअली में ब्रह्मांड में कुछ गुरुत्वाकर्षण तरंगों के बारे में पता चला है और वहां पर ये इससे ये लोग अनुमान लगा रहे हैं ना कि कैसे ब्लैक होल जो है वो आपस में कोलैप्स कर सकते हैं, ब्लैक होल जो है वो विलय हो सकते हैं पूरे ब्रह्मांड में, तो और गुरुत्वाकर्षण तरंगें जनरेट कैसे होती है, ये सब चीजें जो हैं वो ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो एक्चुअली में अभी कुछ गुनगुनाहट मिले हैं और माफ कीजिएगा यहाँ पर सात वैज्ञानिक शामिल हैं, ठीक है ना, सात वैज्ञानिक भारतीय शामिल हैं, इसको सात कर लीजिएगा, ठीक है, छह नहीं रहेगा, सात वैज्ञानिक जो हैं ये शामिल हैं। ओके, तो अब यहाँ पर देखिए छह संवेदनशील रेडियो स्टेशन है दुनिया भर में, पुणे में जिसमें से एक है advance giant microwave radio telescope UGMRT, ये अपना भारत वाला है और इसने भी इसमें मदद की है इस गुनगुनाहट को सुनने में। अब इससे पता लगाया जाएगा कि ये गुरुत्वाकर्षण तरंगें जो हैं ये बनती कैसे हैं आखिर में, ठीक है, कि एक ब्रह्मांड में कैसे बनती हैं, कैसे फैलती हैं। जैसे पृथ्वी के अपना गुरुत्वाकर्षण है, हर एक तारे हर एक ग्रह का अपना अपना गुरुत्वाकर्षण है, तो ये बनता कैसे है ये पता लग पाएगा। अगला, हाल ही में जारी फीफा की नई रैंकिंग में भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम किस स्थान पर है? तो यहाँ पर देखो भारत जो है ये चौथे अपने इतिहास में चौथे सबसे बेस्ट पोजीशन पर आज पहुंच गया है, सौवें पोजीशन पर आ गया है। और इसी के साथ टॉप हंड्रेड में टॉप हंड्रेड में आज इंडिया की टीम जो है वो शामिल हो चुकी है। फीफा की नई रैंकिंग जारी हुई है फुटबॉल की और उसमें भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम टॉप हंड्रेड में शामिल हो गई है। ठीक है, अगर हम लोग दक्षिण एशिया में बात करें ना, जैसे कि भारत के आसपास के जो देश हैं उनमें भारत वाली टीम में बहुत अंतर है जमीन आसमान का। ठीक है, अभी जस्ट इसका डबल कर लो, दो सौ, दो सौ दो या दो सौ तीनवें स्थान पर पाकिस्तान है, सोचो दो सौ कुछ पर, और ऐसे ही एक सौ सतासी या आसपास में बांग्लादेश है। मतलब सभी लोग जो है ना वो डेढ़ सौ के पार ही हैं। भारतीय टीम काफी बेटर पोजीशन पर है और फिलहाल भारतीय टीम जो है वो टॉप हंड्रेड में भी आ चुकी है। ठीक है, देखो इंडियन कॉन्टिनेंट या एशिया वगैरह में ना फुटबॉल उतना ज़्यादा पॉपुलर नहीं है, इस वजह से थोड़ा सा कम हम लोग सौवें स्थान पर हैं। क्रिकेट वगैरह को सब लोग ज़्यादा देखते हैं, ज़्यादा प्रमोट करते हैं, ऑडियंस ज़्यादा वो करती है, लेकिन हमें चाहिए कि हर प्रकार के गेम को सपोर्ट किया जाए। फिलहाल उन्नीस सौ छियानवे में चौरानवेवीं रैंक जो थी वो अभी तक की भारत की सबसे हाईएस्ट रैंक रही है और ये वाली रैंक चौथी सर्वश्रेष्ठ हाईएस्ट रही है। टॉप फाइव टीम की अगर बात करें तो अर्जेंटीना अभी भी टॉप पर है, सेकंड पर फ्रांस है, थर्ड पर ब्राजील है, फोर्थ पर इंग्लैंड और फिफ्थ पर बेल्जियम है। अर्जेंटीना ने ही इस बार वर्ल्ड कप जीता था फ्रांस को हरा करके। 2022 में जो हुआ था ना फीफा वर्ल्ड कप कतर में, उसको अर्जेंटीना ने जीता था। फीफा की बात करें तो federation international de football association होता है। 1904 में स्थापना हुई थी, स्थापना इसकी पेरिस में की गई थी, लेकिन इसका हेडक्वार्टर है ज्यूरिख में। कहां पर? ज्यूरिख में, स्विट्जरलैंड में। और गियानी इन्फेंटिनो इसके अध्यक्ष हैं। कौन है? गियानी इन्फेंटिनो इसके अध्यक्ष हैं। अगला क्वेश्चन, हाल ही में आयोजित ऐतिहासिक दुबई महिला कबड्डी का फाइनल किसने जीता? तो देखो दोस्तों, जैसे होता है ना आईपीएल, इंडियन प्रीमियर लीग, जैसे मैंने आपको बताया डब्ल्यूपीएल भी अब शुरू हो चुका है, विमेंस प्रीमियर लीग, ऐसे ही महिला की कबड्डी लीग शुरू हुआ। तो पहली बार आयोजन इसका दुबई में किया गया महिला कबड्डी लीग का, और इसको जीत लिया है उमा कोलकाता टीम ने। उमा कोलकाता टीम ने पंजाब पैंथर को हरा करके जीता हुआ है। ठीक है, पहला संस्करण था, दुबई में ये आयोजित हुआ और कोलकाता की टीम जो है वो जीत ली है और इसको मिला है एक करोड़ रुपए का प्राइज। अब यहाँ पर पूरा डिटेल देखो, 16 से 27 जून के बीच में दुबई में ये आयोजित किया गया, पहला संस्करण था। आठ टीमें थी, कौन कौन सी? Delhi Dynamite, Gujarat Angels, Great Maratha, Haryana Hustlers, Punjab Panthers, Rajasthan Riders, Uma Kolkata और बेंगलुरु हॉक्स। तो उमा कोलकाता जो रही ये विनर रहे, उप विजेता रही पंजाब पैंथर्स।
एक करोड़ विजेता को मिला, पचास लाख मिला उप विजेता को। तो ये भी एक लीग टूर्नामेंट था जो कोलकाता ने जीता। आईपीएल की अगर बात करें तो आईपीएल इस बार चेन्नई सुपर किंग ने जीता है। डब्ल्यूपीएल की बात करें तो डब्ल्यूपीएल मुंबई इंडियंस ने जीता है। क्लियर? अब ये टॉप टेन Current Affairs के क्वेश्चन थे। अच्छा, जिनको अगर ई बुक लेना है लास्ट सिक्स मंथ की वो ले सकते हैं। अब ये तो यहाँ पर अक्टूबर से अप्रैल दिख रहा है, एक और ई बुक आप लोग के लिए लगभग लगभग तैयार हो गई है, आज दिन में हो सकता है लॉन्च हो जाए, जनवरी से जून की। तो जनवरी से जून की ई बुक लॉन्च हो चुकी है, आज आज शाम तक लॉन्च हो ही जाएगी मोस्ट प्रोबेबली, तो वो आप ले सकते हो। इसके अलावा जो जून मंथ की मंथली है वो भी आज लॉन्च हो जाएगी, उसको भी आप ले सकते हो hindi और इंग्लिश में। अब अगर हम लोग रिविजन की बात करें तो 13 अप्रैल 2023 को जलियांवाला बाग हत्याकांड की 104वीं बरसी मनाई गई। स्टैफोर्ड विश्वविद्यालय ने एआई इंडेक्स के अनुसार सबसे अधिक एआई निवेश वाले देशों में भारत को पांचवें स्थान पर रखा है। H three N eight bird flu, इससे दुनिया के पहले मौत के मामले की पुष्टि चाइना में हुई है, यही लोग वायरस फैलाते हैं। आईपीएल के 200 मैचों में कप्तानी करने वाले पहले क्रिकेटर बन गए हैं महेंद्र सिंह धोनी। भारत की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा का नाम रैपिडेक्स रखा गया है। इसके अलावा अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया से श्रेणी फोर का उष्णकटिबंधीय चक्रवात इल्सा टकराया। सेबी ने अपना पैंतीसवां स्थापना दिवस मनाया और एक नया लोगो जारी किया है। सेबी बोले तो securities and exchange board of India. Mini Ratna श्रेणी वन का दर्जा मिल चुका है solar energy corporation of India को और मार्च 2023 के लिए हेनरिट इसिम्बे को ICC player of the month का अवार्ड मिला है। एशियन कुश्ती चैंपियनशिप प्रतियोगिता में अमन सहरावत ने गोल्ड मेडल जीत लिया है। इसके अलावा 14 अप्रैल को भारतीय संविधान के जनक बाबा भीमराव अंबेडकर की 132वीं जयंती मनाई गई। पशु संरक्षण के लिए अभी हाल ही में ए हेल्प कार्यक्रम शुरू किया गया है उत्तराखंड में। Business leader of the decade का अवार्ड कुमार मंगलम बिरला को मिला है और सबसे आपराधिक देशों की सूची में भारत सतहत्तरवें स्थान पर है। अभी हाल ही में एसबीआई ने coffee table book the banker to every Indian launch किया है। वैसे एक जुलाई है आज और एक जुलाई को एसबीआई स्थापना दिवस भी मनाया जाता है। घाना जो है ये बच्चों के लिए ऑक्सफोर्ड मलेरिया वैक्सीन को मंजूरी देने वाला पहला देश बन गया है। उत्तर प्रदेश के सुहेलवा वन्यजीव अभ्यारण्य, इसमें बाघों का पहला फोटोग्राफिक प्रमाणन दर्जा दर्ज किया गया है। एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में भारतीय महिला पहलवानों ने कुल सात मेडल जीते हैं। विनायक दामोदर सावरकर की जयंती को स्वतंत्र वीर गौरव दिवस के रूप में मनाने की घोषणा हुई है महाराष्ट्र में। एलआईसी का नया मुख्य निवेश अधिकारी नियुक्त किया गया रत्नाकर पटनायक को। अब 920 क्वेश्चन आप लोग तैयार कर चुके हो। रिवीजन डेली आपका कराया जाता है 20-20 क्वेश्चन का, तो रिवीजन भी आप करते रहा करो। बात करते हैं लास्ट डे के क्वेश्चन की। कल मैंने पूछा था उत्तर प्रदेश का एकमात्र national park Dudhwa national park किस जिले में है? लखीमपुर खीरी में है। यूपी का सबसे बड़ा एक्सप्रेसवे गंगा एक्सप्रेसवे, टोटल लंबाई पांच सौ चौरानवे किलोमीटर।
अब आज आपको क्या बताना है, आज बहुत ही इजी क्वेश्चन है, विश्व खुशहाली सूचकांक में कौन सा देश शीर्ष पर है बताइएगा। भारत की रैंक क्या है ये भी बताइएगा। 29 जून को मनाए जाने वाले राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस की शुरुआत कब से हुई है ये भी जरा बता देना। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चन थे और आपने रिवीजन भी किया बहुत सारा। क्विज और पीडीएफ आपको mjt ऐप पर मिलेगी, mjt ऐप से डाउनलोड कीजिए। मिलते हैं दोपहर में 12 बजे और रात को 8 बजे। आप आइएगा जरूर, मेरा, आ, मुझे इंतजार रहेगा आपका, और लाइव आएंगे, मिलेंगे, बातचीत करेंगे और क्लास को लेंगे। ठीक है, थैंक यू सो मच। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।